असलाम अलेकुम नाजरें, FSID नूज में आपका इस्तखबाल है, मैं मुहम्मद फारोग पढ़ते हैं आज की इताला ख़बर पर गोल्डन ड्रेस किच्पेर का शांदर आफर, एक ड्रेस खरिदने पर दूसरा ड्रेस आधे दाम में हासिल कर सकते हैं इस शांदर आफर का भरपूर फाइदा उठाएं म क कंसक्शन्स, इंजिनिरिंग कंसल्टेंस और सिविल कॉंट्रेक्टर्स, फर्स्ट रोर, नियर किष्णवनी स्कूल, शाहचा गुट्टा महभूप नगर रॉयल फंक्शन हाल महभूप नगर में मौनकदा सहाफ़ती कानफिरंस का इनकाद अमल में लाया गया इस सहाफ़ती कानफिरंस को मخاطب करते हुए जाबर बेंच सेद जाबरी इंचार्ट मजदिस मुताहर जला महभूप नगर ने कहा कि न्यूटॉन में मौझूद वखव अराजी का जो अर्से दराज से मसला था इसको खतम करते हुए मजदिस शम्स की तामीर और हजहोस की तामीर के लिए रह अमवार करने पर वजिस निवास गौट से इजहार तशक्र किया महमद शब्बिर अहमद बल्दिया कांसलर फ्लो लीडर टी अरेस ने कहा कि मजद सम्से मुतस्ल वखव अराजी जो तनाजिका शिकार थी इस अराजी के मसले को हल करने में रियास्थ वजिस निवास गौट जो अहम रोल अदा किया है इसके लिए मुसलमना ने महिम नगर की जानिब से रियास्थ वजिस निवास गौट से इजहार तशक्र किया जा रहा है सेद शफियोदीन खादिरी कांट्रैक्टर ने कहा कि वखव अराजी का जो अरसे दराज से इस अराजी के मसले का शिकार था इसको वजिस निवास गौट ने जिस तरह के से ये काम किया है वो एक इंतिहाई बड़ा काम है इसके लिए वजिस निवास गौट से इजहार तशक्र किया इस मौके पर मकसूद बिन अहमद जाकिरा डोकेट सदर जिला यूद मजलिस ने भी मकातिब किया मौम्मद जहांगीर खायद मजलिस के इलावा कौंसलरा ने बल दिया सेद महसीन मौम्मद मुझमील मुहिदीन खौजा पौशा सेद अमजेद शेख उमर राशेद कान मौम्मद महभूब मौम्मद मौनीब को आप्चन मेंबर अर्चेद अली अडवोकेट के इलावा मौम्मद हफीज मिर्जा जावीद बेक उदीगर मौझूद थे अज की ये प्रेस कानफरेंस जो बुलाई गई है इसका मकसद है कि हज हाउस के लिए शम्स मस्जित के बादू की अरादी जो एक डिस्प्यूट में थी जिसमें कई जमाने से जो है ना मुखदमें चल रहे थे इसमें जो है जो मुखालिफीन थे उनको और जो लोग हज हाउस के लिए वहाँ बनाने के लिए डिमांड कर रहे थे सिरी निवास गौड साहब से जिज मिनिस्टर साफ से तो कल उनोंने उन तमाम मुखालिफीन को और जो दावेदार थे उसके उनको और जो हज हाउस के लिए जो है ना मुसलमान उस जगे पे बनाने के लिए जो रिक्वेस्ट कर रहे थे उन सब को बलाकर अपने मकान पर जिस अंदाज में जिस तरीखे से उनोंने एक संजीदा तोर पे एक अच्छा सा एक सिलोशन निकाल कर उन सबसे जो है ना ये एक मेमरंडम आफ अंडर स्टाइनिंग लिखा दिया गया कि भई उस जगा पर अगर हजाउस और शमसमस्जीद की development करते हैं तो वो जो मुखालिफईन हैं वो लोग उसमें किसी खिसम की दखल अंदादी या किसी खिसम की रुकावाट पैदा नहीं करेंगे ये एक ऐसा एकदाम है जिसके लिए हम तमाम मुसलमान जनाब वी सिनी निवास गौर्ड सहाब मिनिस्टर का हम तह दिल से शुक्रियादा करते हैं और उनका उनको इस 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 एकदाम के लिए उनका खैर मुखदम करते हैं और साथे साथ हमें ये भी जान लेना चाहिए कि हमारे तिलंगाना में आप जानते हैं अब जो असम्बली चल रही है उसमें जो है पिछले कुछ दिनों से जो है हमारे खायद मुखनना जनाब अकबर अदीन अवेसी सहाब जो है ना इस अवखाफी जादात के ओपर हवाज उठा रहे हैं और ये बता रहे हैं कि सतर हजार एकड़ से जादा राज आज मस्डिद शम्स शासाब गुट्टा महभूब नगर की जो जमीन का मसला था दोनों पार्टीस के बीच कॉम्परमाइज करा के मिस्टर स्रीनिवास गवर्ड साहब अपने घर पे दोनों को बुला के समझा के और उनको भी आल्टरनेट अरेंजमेंट करके वो लोग भी नाराज नहीं हुए जैसा मस्जिद के जो भी मौजुदा मस्जिद की भी आराजगी को और बाजू में हजहाउस के लिए भी जो खाली जमीन थी उस पे हजहाउस के कंस्ट्रक्शन के लिए आज जो कॉम्परमाइज कराए वो जमीन जो करोडों में आज उसकी खिमत है वो जमीन को इतनी आसानी से 45 साल 40 साल से 5-6 केसे चल रहे रोज वहां पे हिफाज़त करने के आस्ते बहुत सारे लोग उसकी हिफाज़त में भी लगे वे थे उस वो मसला इतनी आसानी से जो 4-5 जिन से मिनिस्टर साफ अपने मकान पे बुला के वो लोगों से निगोसियेट करके बात करके उनको भी खुशी खुशी वो लोगों को भी मना के जो आज करे शायद हमारे लिए और हमारी आराज़गी वक्फ के आराज़गी मुसल्मानों के आराज़गी है तो हमारी आराज़गी की को सेव करे वहें महभूम नगर के मुसल्मानों की तरफ से स्रीनियाज़ साथ का शुक्रियादा करता हूं और ये जो पेपर्स है एक कि ये मस्जिद के लिए fan भी जो आराजधी थी वो भी कि मस्जिद हुश्प के आराजदी के जो ही यहाता है, वो भी क्लियर करा दिये, उसका भी एक अलग डॉक्मेंट बनाएं, इसका भी एक डॉक्मेंट बनाएं, हज हाउस का। इस से चालिस साल बरसे मजजिद शम्स के बाजू में जो अराजी थी, वो अराजी के सिलसले में, कल दो पार्टिस के बीच में, जो जमीन का जगड़ा चल रहा था, जो शम्स मजजिद के बाजू के, जो जमीन के बारे में लेकर, उस जमीन को कल, हमारे हर्दी लजीज मिर्सर स्री वी सीनुवाजगोड साहाब कर साहाब के मकान पर कल दो पार्टी इसको बुला कर वहाँ पर संजीदगी से जमीन के मसले को हल किया गया है और मज्जीद शम्स के बाजु में हज्जा उसकी तामीर के लिए दो पार्टियों के बिढ़ा कर रजा मंदी किया है ये बहुत बड़ी खुशी की बात है हमारे मिनिस्टर रवी सीनुवाजगोड साहाब जब से अलाहिदा तिलंगाना अलग होने के बाद गुईस्ता साथ सालों से जो तिलंगाना स्टेट जो तरख्य के उस पे जा रहा है ये बहुत बड़ी खुशी की बात है हमारे सीम केसियार साहाब की सदारत में हरदिल अजीज साहाब हमारे मिनिस्टर रवी सीनुवाजगोड साहाब की सदारत में जो गंगा जमना तहिजीब की मिसाल जो देखे हैं कल सीनुवाजगोड साहाब के घर पे देखे हैं कोई जगडा ने कोई मसला ने दोनों को समझा कर वहां कर जमीन दिला कर हज्जवाज की तामीर करने के लिए हमें जो तवकुन दिया है हमारे मिनिस्टर रवी सीनुवाजगोड साहाब का मैं टह्यदिल से और हमारे काईसलरों के तरफ से और हमारे सहरे महाबूब नगर के अवाम के तरफ से मैं टह्यदिल से मैं शुकर अधा करता हूँ और साती ए अगर आप हमारा ये वीडियो फेस्बूप पर देख रहे है तो पेज को लाइक करें और फालो करें